सब्सक्राइब जरूर करें और चैनल को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें लाइक जरूर करें हलो फ्रेंड बेकिंग कुक में आपका स्वागत है आज मैंने हाटन सार सूप बनाया है बिल्कुल रेस्टॉरेंट स्टाइल में ये दिखिए जैसे आप कभी होतेल जाते होंगे ये रस्टोरेंट में आप सूप पीते हों कि वैसा ही सूप बनाया है मैंने तो चलिए मैं आज आपको इसकी रसिपी इस बताती हूँ कि किस तरह से आप हॉटेंट सार सूप बिलकुल हाटल स्टाईल का बनाएंगे बहुत ही टेस्टी बनता है चटपटा है बारिश के दिनों में इसका पीने का मज़ाई बहुत अच्छा आता है ठंड के दिन हो और खटा मीठा इसका टेस्ट होता है खटा मीठा तिखा तिखा थोड़ा सा आप ज्यादा भी कर सकते हैं वो आपके उपड़ी पेंट करता है जटपट अब हम इसे बनाने की तयारी करते है तो चलिए होट एंसार सूप बनाना कैसे है वो मैं आपको बिताती हूँ यहाँ मैंने इंक्रीडियंट्स आरे निकाल लिया है उसके लिए यहाँ पर मैंने यह कैप्सिकम कट किया है थोड़े से हरी प्याज है यहाँ मैंने एक गाजर एकदम बारिक फाइन चॉप कट किया है, आप चाहे तो किस भी सकते हैं, लेकिन कट में टेस्ट अच्छा आता है, और यहां मैंने ये कैबिज लिया है, इसे भी बारिक एकदम कट कर लिया है, और यहां पर मैंने ये जिंजर और गार्लिक है, उसे भी बारिक चॉ एक चम्मच यहां पर मैंने सोया सॉस लिया है और टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक लेंगे यह रेड चिली सॉस मैंने पिछली वीडियो में बनाया था आपको मैंने यूटूब अपने चैनल पर डाला भी था यदि आपने नहीं देखा है तो आप इसे मेरे चैनल पर देख सकते हैं यह घर का बनाया हुआ रचिली सॉस है तो चलिए फटा फटा भाव में से बनाते हैं इसमें हमें तो चम्मच ओईल लेना है तेल गर्म हो गया है आप हम इसमें पहले यह चौप किया हुआ गार्लिक डालेंगे यह लिख्या भी थोड़ा सा ब्राउं हो गयो है इसको हल्का सो कॉपे करना है हामें जीन्जर गार्लिक अठा ब्राउन हो गये थोड़ा सा तब हमें इसमें सारी सबज़िया डाल लेनी है आप को धीशिम्ला मिर्च बस अब हमें इसे थोड़ा अच्छे से भूल ले लेना है क्योकि सबज आप ऐसमें पानी डाल देंगे ससबजी आचा से सौते हो गई है इसमें तीन गलास पानी लिया है इसमें हमें अ 예क्ट करतो है नमक ध्यानसे डालें ज्योंकि हम स्वाय क्राइब भी डाल रहे हैं एको इसमें सॉया-च्ज्ड औरानी मोर्च अब मेड्स नमाफ सोया सास डालेंगे, यहां मैंने दो चमच सोया सास लिया हैं दो चमच विनिगर एक चमचस रेट चिली सास है यहां पर रिया है एक चमच इसमें डाल देंगे और इने अच्छे से मिक्स कर लेंगे थोड़ा सा हम इसमें ब्लैख natürlich करेख कर चे डाल देंगे कोब हम इसमे गाड़ा पन करने के लिए काम प्लार डानेंगे यह थो पानी डालना है थोड़ा सा और इसको एक गोल बनाना है यह इस तरह से पतला गोल करिए इसमें लम्स नेर नची अच्छे से गोल दीजिए देखे इस तरह से अब हम इसे पूप में डालेंगे इसे हमें इसे चलाते हुए डालना है सूप अभी एकदम बढ़ियां पक चुका है अब हम इसमें ड्रीम यह जो हमने हरी प्याद डाली थी यह इसमें डाल देंगे बस आब यह सूप एकदम बनकर रेडी होके है खुछबू भी बहुत अच्छे आ रही है फ्रेंड्स बारिश हो रही है या ठंड का दिन है तो बहुत बढ़ियां आये टेस्ट लगेगा आपको चलिए अब हम इसे सर्फ करेंगे चलिए अब हम इसे बावल में लिकाल लेते हैं सूप पीने के लिए बढ़ियां रेडी हो गया है एकदम बढ़ियां हॉट टेंक सार सूप इसे जरूर बना करें करें जो जिंजर गालिक है वह गरम करता है तो बारिश की दिनों में ठंडा ठंडा मौसम है कुछ गरम पीने का मन करें तो इसे आप जरूर बनाईए अब हम इसे कानिश करेंगे जो हमने ग्रीन अनियन कट करके रखे थे थोड़े से बचा लिए थे इसको हम उपस से हलका सा डाल देती है कितना बढ़िया दिख रहा है कलर भी बहुत परफेक्ट आया है और सी कंसेस्टेंसी आपने देखाना मैंने सी कितना गाड़ा रखा इसी तरह से आप बनाईए और जरूर पीजिए और मुझे कमेंट्स करके बताईए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लग रही है यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करिए और अपने प्रेंट्स को में शियर करिए और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लेज सब्सक्राइब भी करिए थैंक यू सब्सक्राइब जरूर करें और चैनल को लाइक करना बिल्कुल ना भूले लाइक जरूर करें